Everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Class 8 SST Social Science की worksheet नंबर 5 को, और आज की डेट रहेगी नाइनटीन्थ ऑफ April 2021। इस worksheet में हम ज्योग्राफी का फर्स्ट चैप्टर रिसोर्सेज, जो हम पिछली कुछ worksheet से पढ़ते आ रहे हैं, उसको हम कंटिन्यू रखेंगे और बात करेंगे रिन्यूएबल रिसोर्सेज की, कंजर्वेशन की, और साथ ही साथ की जो कंजर्वेशन है वो क्यों ज़रूरी है, यानी कि हमें क्या समझना है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज को समझना आज की worksheet में, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से होते हैं उसकी भी बात करेंगे, और ये रिसोर्स कंजर्वेशन क्या चीज़ है ये भी हमें समझना है। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस आसान सी worksheet की। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये रिसोर्स क्या होते हैं। जैसा कि हम पिछली कुछ worksheet से पढ़ते आ रहे हैं, resource means anything that is usable to us, कोई भी वस्तु जो हमारे काम आ सकती है, कोई भी वस्तु जो हमारी ज़रूरतों को पूरा कर सकती है, उसे हम रिसोर्स बोलते हैं। Okay, anything that is usable to us या फिर anything that is that can fulfil our needs, उसे हम रिसोर्स कहेंगे। जैसे आपका स्कूल बैग है, उसका एग्जांपल आप ले सकते हो। स्कूल बैग में जो कुछ भी है वो रिसोर्स है। आपके घर में जो कुछ भी है वो रिसोर्स है। जो कुछ भी आपको अब दिखाई दे रहा है वो सब कुछ रिसोर्स है। सबसे पहले हम बात करेंगे रिसोर्स कंजर्वेशन की। रिसोर्स कंजर्वेशन जरूरी क्यों है? कंजर्वेशन क्या होता है? Conservation means, uh, using anything wisely, किसी भी चीज़ को सोच समझ के प्रयोग करना, उसे हम कंजर्वेशन कहेंगे। यानी कि हम प्रयोग तो करेंगे लेकिन बर्बाद नहीं करना, वेस्टेज नहीं करना। आप घर का कोई सामान है जैसे, तो उसको क्या वेस्टेज करते हो? नहीं करते ना, उसको आप वाइजली यूज़ करते हो, तो कंजर्वेशन है। तो ऐसे ही इन रिसोर्सेज को भी हमें वाइजली यूज़ करना है। तो जो रिसोर्सेज है वो मेनली दो टाइप के होते हैं, जैसे कि नेचुरल होता है, मैन मेड रिसोर्सेज होता है। ऐसे ही रिन्यूएबिलिटी के बेस पर भी रिसोर्सेज दो प्रकार के होते हैं, दो टाइप के होते हैं। एक तो होता है रिन्यूएबल रिसोर्स और दूसरा होता है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स। इनको हमें समझना बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रिन्यूएबल, रिन्यूएबल, रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो रिसोर्सेज होते हैं जिनको हम बार-बार यूज कर सकते हैं। Means those resources which we can use again and again and which can be reproduced in short period, यानी कि जिनको हम बार-बार प्रयोग में ला सकते हैं और शॉर्ट पीरियड में उनको रिन्यू किया जा सकता है। जैसे कि प्लांट्स है, पेड़ों को काटा, दोबारा लगाए जा सकते हैं, लगाते नहीं वो अलग बात है, लगाए जा सकते हैं ना। तो ये क्या हो गया, रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहलाएगा, यानी कि again and again we can use them. ऐसे ही जैसे सोलर एनर्जी है, हमने सौर ऊर्जा को यूज़ किया, कल सूरज की लाइट डिम हो जाएगी, हो जाएगी? बिल्कुल नहीं होगी। तो वो क्या है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज है। सो रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से होते हैं? Those resources which we can use again and again, जिसको हम बार-बार यूज कर सकते हैं and can be reproduced in short time. Short time में हम उसको रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, उनको हम क्या बोलेंगे, रिन्यूएबल रिसोर्स बोलेंगे। उसके बाद दूसरे होते हैं non renewable resource. Non renewable resources कौन से होते हैं? Those resources which can not be used again and again, जिसको बार-बार यूज नहीं कर सकते, and can not be reproduced in short period में उसको रिप्रोड्यूस भी नहीं कर, कर सकते। जैसे कि कोल है या पेट्रोलियम है, या डीजल है, पेट्रोल है, ये दोनों ही पेट्रोलियम में ही आ गए। तो कोल, पेट्रोलियम की हम बात करते हैं तो ये क्या नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, यानी कि इनको हम बार बार यूज़ नहीं कर सकते। जैसे कोल को आपने एक बार यूज़ किया, एक बार यूज़ किया, उसके बाद ख़त्म, फिनिश। अब ऐसा नहीं होगा कि हम आवड़ा कडाबड़ा आवड़ा कडाबड़ा बोलेंगे वो दोबारा से कोयला बन जाएगा, नहीं बनने वाला, गया वो तो भाई दोबारा से हमें लेके आना पड़ेगा। तो वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहलाएंगे। ओके, तो रिसोर्सेज हो गए रिन्यूएबल, जिसको हम बार बार यूज़ कर सकते हैं और शॉर्ट पीरियड में दोबारा से प्रोड्यूस किया जा सकता है। नॉन रिन्यूएबल, जिसको हम बार बार यूज़ नहीं कर सकते और दोबारा से प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता शॉर्ट पीरियड में। जैसे कोयला बन तो जाएगा दोबारा, लेकिन बनने में लाखों साल लग जाएंगे, it will take millions of years. चलिए, ये तो हमारा हो गया कि रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होते हैं। अब बात करते हैं कि इनके कंजर्वेशन की, कंजर्वेशन क्यों और कैसे किया जा सकता है। कंजर्वेशन, जैसा कि हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की कि using any resource wisely is known as the resource conservation. किसी भी रिसोर्स को सोच समझ के प्रयोग करना, taking care of the future generation, आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रख के अगर हम यूज करते हैं तो उसे हम बोलेंगे resource conservation. So those resources which can be replenished very quickly are renewable resources. Renewable resources की तो ऊपर बात कर ली कि those resources which can be reproduced easily, दोबारा से रिप्रोड्यूस ईजिली कर सकते हैं, वो नॉन, वो रिन्यूएबल रिसोर्सेज होंगे। और नॉन रिन्यूएबल जिनको हम इजीली रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। Okay, however if we use some of these renewable resources like water, soil, air, forest, अगर इनमें से भी रिन्यूएबल का मतलब ये हो गया ना जिसको दोबारा से आसानी से पैदा किया जा सकता है, लेकिन फिर भी अगर इनको हम ऐसे यूज करते रहें, ओवर यूज करते रहें इनका, जैसे कि वाटर है, वाटर अर्थ के ऊपर, पृथ्वी के ऊपर उतना ही रहना है, कहीं नहीं जाना, इधर से उधर चला जाएगा, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि यहाँ का पानी है मार्स पे चला जाएगा, मंगल पे चला जाएगा, नहीं जाएगा ना। लेकिन इसकी भी समस्या हो सकती है अगर हम वाइजली यूज़ नहीं करेंगे। ऐसे ही सॉइल की है, सॉइल है रहेगी तो यहीं, लेकिन लेस फर्टाइल हो सकती है। एयर है, रहनी तो यहीं है, लेकिन पॉल्यूटेड हो सकती है। तो ये जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है इनको भी हमें केयरफुली यूज़ करना है। अगर हम केयरलेसली इनको यूज़ करेंगे so it will create problem for us, हमारे लिए कई प्रकार की प्रॉब्लम्स हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि रिन्यूएबल है तो मतलब कैसे यूज़ करें, उसको भी हमें कैसे यूज़ करना है, उसको भी प्लानिंग के साथ यूज़ करना है, वाइजली हमें यूज़ करना है। जैसे कि हम दिल्ली वालों को बहुत अच्छे से पता है पॉल्यूशन का, प्रदूषण का कैसे बढ़ा, क्योंकि हम केयरलेस हो गए। वाटर की बात करें, बिल्कुल पास से यमुना नदी बहती है, तो यमुना रिवर में आपने पानी देखा होगा, पानी नहीं है वहाँ पे, गटर है, पॉल्यूटेड वाटर है। तो कई टाइप की प्रॉब्लम हो सकती है अगर हमने इन रिसोर्सेज को भी वाइजली यूज़ नहीं किया तो। तो यहाँ पे ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना है, आपको समझना है रिन्यूएबल रिसोर्स कौन से होते हैं, नॉन रिन्यूएबल कौन से होते हैं, डेफिनेशन, ओके, और रिसोर्स कंजर्वेशन क्या होता है।
Insufficient water and drying of the natural resources of water are the major issues in most part of the world. जैसे कि हम पानी को माने तो हमारे यहाँ पे 71% पूरी अर्थ के ऊपर वाटर है, 71% ऑलमोस्ट। ओके, तो 71% पानी होने के बावजूद भी अगर हम वर्ल्ड के एग्जाम्पल लें तो कई सारे देशों में पानी की कमी है। अपने यहाँ पर भी ऐसा है, राजस्थान में ऐसा है, there is a shortage of water. क्यों है? क्योंकि ये जो वाटर है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी अगर इसको हमने पॉल्यूटेड कर दिया। Similarly digging a top soil and continuous deforestation led to the reoccurrence of natural disaster. इसी तरीके से जैसे हम, अ, जो डिफॉरेस्टेशन का मतलब हो गया पेड़ों की कटाई, अगर पेड़ों की कटाई करते हैं तो उसके कारण नेचुरल डिजास्टर वो ज़्यादा आते हैं, फ्लड बाढ़ ज़्यादा आती है। तो ये जो रिसोर्सेज है इनका बैलेंस जैसा है वैसा हमें बना के रखना है। कुछ भी गड़बड़ हुआ तो सबसे पहले निशाने पे होंगे ह्यूमन बींग्स, हम, हमारे लिए ही एडवर्स इफेक्ट्स होंगे। चलिए यहाँ पे एक एक्सरसाइज दी गई है, ईजी सी एक्टिविटी दी गई है, उसकी हम बात करते हैं। Let's find out and list. हमें फाइंड आउट करना है तो इसके आंसर जो सॉल्यूशन है मैंने नीचे दे दिए हैं, तो वहाँ से आप राइट कर पाओगे, क्योंकि यहाँ से हो सकता है कि आपको राइट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आए। If portable, if portable water on earth gets reduced and how would it affect our life. Potable water मतलब पीने योग्य जो पानी है, अगर वो कम हो जाए, ख़त्म नहीं, कम हो जाए, तो हमारी लाइफ कैसे अफेक्ट होगी, ये हमें यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर कैसे हमारी लाइफ अफेक्ट होगी, पहला तो ये कि there will be the shortage of the food grains. Food grain की शॉर्टेज हो जाएगी क्योंकि जो इरिगेशन के लिए पानी अवेलेबल नहीं होगा अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो। Second, agriculture will be more expensive, कृषि है वो ज़्यादा महंगी हो जाएगी and it will lead to the inflation, यानी कि महंगाई बढ़ जाएगी। इसके साथ साथ, uh, इट विल क्रिएट, कह सकते हैं disputes, it will create the disputes over these type of the issues. जो वाटर रिलेटेड इश्यूज है उससे रिलेटेड जो डिस्प्यूट है, विवाद है, वो बढ़ेंगे। तो ऐसे कुछ चेंजेस आ सकते हैं, रिटर्न में आपको सॉल्यूशन नीचे मिलेगा। उसके बाद what would happen if forest on earth gets exhausted, कि अगर फॉरेस्ट है वो गायब हो जाए तो क्या होगा। It will lead to the, uh, environmental imbalance. Environmental imbalance यानी कि पर्यावरणीय असंतुलन पैदा हो जाएगा। And it will create a danger for the wild life के लिए एक डेंजर क्रिएट होगा, क्योंकि उनके लिए तो जो घर है वो यही फॉरेस्ट ही होते हैं। एंड इट विल क्रिएट, uh, ये कह सकते हैं कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हमारे लिए भी होगी, काफ़ी सारी नहीं, it will create a threat for the human existence, कि शायद हमारा अस्तित्व भी खतरे में पड़ जाएगा, क्योंकि जो कार्बन साइकिल है, ऑक्सीजन साइकिल है, वो भी ख़त्म हो जाएगा ना, जैसे फॉरेस्ट अगर नहीं रहेंगे तो। तो यहाँ पर ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है।
उसके बाद आगे दिया गया आसान सी एक और एक्टिविटी दी गई है, इसमें दिया गया रिसोर्स कंजर्वेशन के बारे में कि how we can do the resource conservation. जैसे यहाँ पे दिया गया कि कंजर्वेशन ऑफ वाटर, यानी कि पानी का संरक्षण, जल का संरक्षण कैसे किया जा सकता है। पहला कुछ एग्जाम्पल हमें दिए गए, by not using potable water for cleaning roads and washing vehicles. जो पोर्टेबल वाटर है उसको हम साफ सफाई में यूज़ ना करें, रोड्स को साफ करने में, गाड़ी को धोने में यूज़ ना करें। पहली चीज़ तो यह कि इससे हम क्या कर सकते हैं, हम वाटर को कंजर्व कर सकते हैं। उसके बाद है conserving water while doing daily chores, bathing, washing clothes, उसमें भी हम वाटर कंजर्वेशन कर सकते हैं। इसके अलावा तीन और आपको एग्जाम्पल लिखने, यहाँ पे तीन की बजाय अगर दो भी लिखोगे तो भी चलेगा कि और कौन से वे हो सकते हैं। जैसे कि we should find out the leakage of taps in our house. हमारे घर में अगर कहीं पे लीकेज है तो वो हमें पता लगाना चाहिए, उसको ठीक करना चाहिए, रिपेयर करना चाहिए। While brushing we should not open the tap, tap should not be opened. Tap जो है, नल है, हम खुला छोड़ देते हैं, वो नहीं होना चाहिए। एंड इसके साथ साथ we should not pollute the water, ground water उसको पॉल्यूट नहीं करना चाहिए। We should stop the over irrigation जो की जाती है कृषि में, खेती में। तो ऐसे कुछ वेज हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, वाटर का कंजर्वेशन कर सकते हैं। उसके बाद है conservation of land and soil, यानी कि भूमि या मिट्टी का कंजर्वेशन कैसे किया जा सकता है। जैसे by using fertile land for agriculture only, जो फर्टाइल मतलब उपजाऊ ज़मीन है उसको हम खेती के लिए उपयोग में लेके आएँ, ठीक है। और बिल्डिंग होम्स और फैक्ट्री, उसके लिए हम बेन मतलब जो ख़राब बंजर भूमि है वहाँ पे हम घर बनाए, फैक्ट्री बनाए, कुछ भी बनाए, यानी कि जो उपजाऊ ज़मीन है उस पर हम खेती करें। बाय नॉट यूजिंग प्लास्टिक्स को हमें यूज़ नहीं करना है। बाय नॉट यूजिंग और लेस यूजिंग, कंट्रोल्ड वे में हमें यूज़ करना चाहिए पेस्टिसाइड्स को और केमिकल फर्टिलाइजर्स को। तो ये हो जाएगा we should not use in excess fertilizers, we should not use in excess chemicals, यानी केमिकल्स और फर्टिलाइजर होता है रासायनिक खाद, उनका कम यूज़ करना चाहिए, तो इससे भी हम सॉइल कंजर्वेशन कर सकते हैं। उसके बाद है conservation of air. Conservation of air यानी कि वायु प्रदूषण, उसको कैसे रोका जा सकता है। जैसे यहाँ पे इन्होंने दिया है बाय नॉट बर्निंग प्लास्टिक और वेस्ट प्रोडक्ट्स है उनको जलाना नहीं चाहिए। प्लांटिंग और saplings by not plucking leaves, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम पेड़ पौधे लगाते हैं तो उससे भी एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल किया जा सकता है। नेक्स्ट होगा बाय पुलिंग कार्स, जैसे कार में कहीं पे जा रहे हैं, गाड़ियों में जा रहे हैं, तो एक साथ चार भी तो जा सकते हैं ना, एक ही ऑफिस में चार गाड़ियाँ लेके जाने की क्या ज़रूरत है। So car pooling is also the one of the way through which we can conserve और we can control the air pollution को हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये हो सकता है कि industries should be outside the urban area से बाहर होनी चाहिए। And latest technology should be used in the industries में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अगर यूज करेंगे तो उससे भी पॉल्यूशन कम होगा।
उसके बाद कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट, वनों का कंजर्वेशन कैसे किया जा सकता है, यानी कि वन है उनका संरक्षण कैसे हो सकता है, कैसे उनको बचाया जा सकता है। बाय नॉट टीयरिंग और, uh, wasting the paper will conserve forest as it is made of the trees only. जैसे पेपर है, हम आमतौर पे उसको वेस्टेज करते हैं, हाफ हमारी नोटबुक होती है उसको रद्दी वाले को दे दिया, फेंक दिया, यानी इस टाइप से हमें मिसयूज़ नहीं करना है पेपर्स को, क्योंकि पेपर्स को अगर मिसयूज़ करें इट मीन्स दैट पेपर किससे बनेंगे, पेड़ से बनेंगे, पेड़ों की कटाई और ज़्यादा होगी। दूसरा है gifting saplings on any one's birthday और स्पेशल ओकेजन। किसी का भी बर्थडे हो कुछ भी हो तो वहाँ पे हम प्लांट दे सकते हैं। नेक्स्ट जो वे हो सकता है ये हो सकता है अफॉरेस्टेशन, ज़्यादा से ज़्यादा हम पेड़ लगाएँ। नेक्स्ट ये हो सकता है कि we must have the strict laws should be made by the government, एक कड़े कानून बनाए जिससे कि इसके ऊपर रोक लगाई जा सके। एंड कंट्रोल्ड ग्रेजिंग, ग्रेजिंग है, ओवर ग्रेजिंग है, उसको कंट्रोल किया जाना चाहिए। ग्रेजिंग क्या होती है, पशु चराई। अब पशु चराई करवानी तो ज़रूरी है, लेकिन कई बार ये होता है कि ओवर ग्रेजिंग हो जाती है, उससे नए पौधे पैदा ही नहीं हो पाते, क्योंकि वो छोटे से निकलते हैं उसी वक्त उनको पशु है वो ख़राब कर देते हैं। तो ये कुछ तरीके हो सकते हैं। जनरल सेंस में सोचना है, ये नहीं कि सारी चीज़ें आपको याद करनी है। कॉमन सेंस में आपको पता ना, हिंदी में पता, आप इंग्लिश में राइट कर लोगे, तो इतना दिमाग के ऊपर जोर नहीं देना कि क्या किया जा सकता है। ओके, चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स की। तो यहाँ पे फोर क्वेश्चंस दिए गए हैं, उससे पहले हमें लेट्स फाइंड आउट में जो ऊपर दो क्वेश्चन दिए गए थे उनको हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको राइट करने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। लेट्स फाइंड आउट में दिया गया है, if potable water on earth gets reduced how would it affect your life. अगर पीने का पानी है वो अगर कम हो जाए तो हमारे ऊपर क्या असर पड़ेगा इसका, ये हमें बताना। Dispute regarding water will increase, जो डिस्प्यूट है, झगड़े हैं पानी को लेकर के, वो ज़्यादा बढ़ जाएँगे, अब भी होते हैं कुछ जगह पर, और ज़्यादा हो जाएँगे। There will be shortage of food grains की शॉर्टेज हो जाएगी, बिकॉज, uh, अगर हमारे पास पानी कम होगा it means that we will have the less water for the irrigation to, irrigation के लिए भी पानी कम हो जाएगा। Agriculture will be expensive due to which inflation may increase. Agriculture महँगी हो जाएगी, खेती करना महँगा हो जाएगा, इससे महँगाई बढ़ेगी। Drinking polluted water will increase the water borne disease की उसके बाद क्या होगा, वाटर शॉर्टेज है तो हम प्रदूषित, दूषित, गंदा पानी पीना शुरू कर देंगे कुछ जगह पर, इससे क्या होगा, वाटर बॉर्न डिजीज है वो ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये हमारा फर्स्ट फाइंड आउट का क्वेश्चन रहा। उसके बाद second, let's find out, second जो क्वेश्चन दिया गया, what would happen if the forest on the earth get exhausted. क्या होगा अगर पृथ्वी से पेड़ गायब हो जाए।
पहला, it leads to the environmental imbalance, यानी कि पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा। जैसे हम बात करते हैं वाटर साइकिल, वो भी डिपेंड, वो भी गड़बड़ हो जाएगा। जो हमारा कार्बन साइकिल है, ऑक्सीजन साइकिल है, वो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। Second, the life of the wild life will be in danger. Wild life के लिए खतरा पैदा हो जाएगा, जो वन्य जीव है उनके लिए दिखते हैं क्योंकि वो वहीं तो रहते हैं। Will pose a threat to human existence, हमारे लिए भी पृथ्वी के ऊपर, अर्थ के ऊपर रहना मुश्किल हो जाएगा, शायद असंभव हो जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट सेगमेंट की बात करते हैं। जो क्वेश्चंस दिए गए हैं नीचे उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। What are renewable resources? Renewable resources क्या होते हैं ये हमें बताना है। Resources that can be used again and again and reproduced in short period. जो रिसोर्सेज जिनको हम बार बार यूज कर सकते हैं और जिसको शॉर्ट पीरियड में हम क्या कर सकते हैं, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, is called renewable resources. उनको हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं। So resources which can be used again and again and reproduced in short period are called renewable resources, यानी कि जिनको हम बार बार प्रयोग में ला सकते हैं, जिनको दोबारा पैदा किया जा सकता है शॉर्ट पीरियड में, तो उनको हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहेंगे। Such as solar energy, soil, plants, ये सभी रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं। Now let's move to the second question. How can we reduce the wastage of water? Water के वेस्टेज को कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं ये हमें बताना है। There is no water leakage in your house. Check that there is no water leakage in your house. कुछ वेज मैंने लिखे हैं जो हम कर सकते हैं, हम मतलब आप कर सकते हो। So check that there is no water leakage in your house, कि आपको चेक करना है कि आपके घर में वाटर लीकेज नहीं हो रही है, कहीं पे है तो उसको रिपेयर करना है। Use as much as water you need, जितना पानी चाहिए सिर्फ उतना ही यूज कीजिए। Keep water taps close after use, use करने के बाद वाटर टैप्स को हमें क्लोज करना है, बंद करना है, यानी कि पानी बहता रहे। Do not waste too much water for brushing and bathing. Brush करें, नल खुला है चले जा रहा है, ऐसा नहीं करना है। बाथिंग में भी आपको वाटर वेस्टेज नहीं करना है। कई बार ऐसा होता है बच्चों के मन में कि जब नहा रहे होते हैं तभी उनके माइंड में हिमेश रेशमिया आ जाते हैं, वो सिंगर बन जाते हैं और गाते रहते हैं, पानी बहता रहता है, तो ऐसा हमें नहीं करना है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे हम। तीसरा जो क्वेश्चन दिया गया, suggest the ways for the conservation of forest. Forest conservation के लिए, उनकी बचत करने के लिए हमें कुछ तरीके बताने हैं। First, strict laws can be made for forest protection के लिए कुछ कड़े कानून बनाए जा सकते हैं। Afforestation means we need to grow more and more plants, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाने चाहिए। Control on cutting of trees, पेड़ों की कटाई के ऊपर रोक होनी चाहिए। And control on over grazing, over grazing है उस पर कंट्रोल होनी चाहिए, यहाँ पे अल रहेगा, तो इससे हम फॉरेस्ट कंजर्वेशन कर सकते हैं।
उसके बाद है why is it necessary to conserve resource for the future. Future के लिए, भविष्य के लिए हमें रिसोर्स को कंजर्व करना है, यानी कि इनका संरक्षण करना है। क्यों, कैसे, ठीक है, हमें कैसे नहीं बताना, यहाँ पे क्यों बताना है। पहला फॉर द कमिंग जनरेशन, जो कमिंग जनरेशन है, फ्यूचर जनरेशन है, उनके लिए हमें रिसोर्स कंजर्व करने हैं, क्योंकि हमें भी किसी ने दिए ना, हमारे दादे परदादे ने दिए, तो हमें भी, हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है उसको हम हैंड ओवर करें कि ये रिसोर्स ऐसे हमें मिले थे, वैसे वैसे आपको दे दिए। सेकेंड है for uniform development, equal development of the world. पूरे विश्व का इक्वल डेवलपमेंट कब होगा? जब रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे। अगर रिसोर्सेज कुछ जगह से समाप्त हो गए, कम ज़्यादा हो गए, तो क्या होगा? अनइक्वल डेवलपमेंट होगा, पुअर और रिच के बीच में गैप और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यूनिफॉर्म इक्वल डेवलपमेंट के लिए भी रिसोर्स कंजर्वेशन जरूरी है। उसके बाद सम रिसोर्सेज आर इनसेपरेबल, कुछ रिसोर्सेज है इनसेपरेबल कह सकते हैं, या फिर ये कह सकते हैं कि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं जिनको हम रिन्यू नहीं कर सकते। जो जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है तो उनको कंजर्व करना जरूरी है, क्योंकि अदरवाइज तो खत्म हो जाएंगे। इसके अलावा some resources are expensive and limited in quantity, कुछ रिसोर्सेज है जो महंगे हैं, अब महंगी चीज़ है तो कंजर्व करनी जरूरी है। इसके साथ साथ कुछ ऐसे हैं जो लिमिटेड क्वांटिटी में है, ख़त्म हो जाएंगे जल्दी। जैसे हम कोयले की बात करें, कोल की बात करें, तो कोयला जो है जिस तरीके से हम यूज़ करें ट्वेंटी फोर्टी में इंडिया से और ट्वेंटी सिक्सटी में वर्ल्ड से गायब हो जाएगा। क्या होगा फिर? कुछ नहीं होगा, कोयला हमें दिखाई नहीं देगा। तो ऐसे रिसोर्सेज को भी हमें कंजर्व करना जरूरी है। So for the future generation, for the equal development, because some resources are non renewable and because some resources are in limited quantity, so we need to conserve them, इसलिए हमें इनको कंजर्व करना है। तो ये थी हमारी आज की इजी worksheet, लेकिन इसमें एक ही बात को बहुत ज़्यादा बार घुमाया गया, तो आपको थोड़ा सा लगा होगा कि एक ही बात है उसको बार बार किया जा रहा है। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी, आपकी पढ़ाई बेहद अच्छे तरीके से चल रही होगी। आज की अगर वीडियो आपको अच्छी लगी, समझ में आया, तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.